Hello friends, I am Neeru and most welcome to my channel beauty and hair styles. Friends, आज मैं आपके लेके आई हूँ कि अगर आपकी threading Unequal हो जाती है, यानी कि आपकी threading छोटी बड़ी क्यों हो जाती है, क्यों आपको ऐसा होता है कि threading जो है इक्वल नहीं बन रही है, या ऐसी क्या प्रॉब्लम आती है। तो आज हम प्रैक्टिकल भी देखेंगे threading का और साथ ही साथ ये भी देखेंगे अनइवन क्यों बन रही है। देखिए, जब हम राइट साइड की और लेफ्ट साइड की threading हम दोनों अलग-अलग तरीके से करते हैं। अब आज, आज की इस प्रैक्टिकल क्लास में आप देखेंगे, आज यह प्रैक्टिकल क्लास है। तो जब हम threading करते हैं ना, तो जब हम यानी कि सपोज़ कीजिए कि आप लेफ़्ट साइड की threading कर रहे हो, तो लेफ़्ट साइड की threading आपको बैक से खड़े होकर करनी पड़ती है, जबकि राइट साइड की threading आप फ्रंट में आके करते हो। यानी कि इस साइड या एक, एक इस साइड की threading के लिए, लेफ़्ट threading के लिए आपको बैक में जाना पड़ता है, जबकि इस साइड की threading के लिए आपको फ्रंट में आना पड़ता है। तो विज़न जो है वो चेंज हो जाता है। जो चीज़ आप बैक से देख पा रहे हो वो चीज़ आप फ्रंट से नहीं देख पा रहे हो, और जिस एंगल से आप फ्रंट से देख पा रहे हो उस एंगल से आप बैक से नहीं देख पा रहे हो। तो सही threading करने का तरीका यही है कि आप क्या करें कि लेफ़्ट साइड के जो भी आप करना चाहते हैं, राइट साइड ही करना चाहते हैं, लेफ़्ट साइड की जो भी आप threading करना चाहते हैं कि वो पहले करें, जैसे कि राइट साइड की पहले कर लें, then आप लेफ़्ट साइड की करें, या फिर लेफ़्ट साइड की पहले कर लें then right side की करें, लेकिन उसको छोड़ दें, यानी कि उसको पूरा ना करें, कि उसको कंप्लीट करके ना छोड़ें। अगर आप उसको कंप्लीट करके छोड़ते हो ना तब आपको प्रॉब्लम आती है। कंप्लीट करके नहीं छोड़ना है, इसमें एक्स्ट्रा हेयर को छोड़ दें। Then आप अपनी सपोज कीजिए कि आप लेफ्ट साइड की कर ली, then आप राइट साइड की कर रहे हैं, तो इसको छोड़ दें थोड़ा सा, ठीक है, या इस कुछ हेयर्स को छोड़ दें, then right side की करें, then front से देखें कि आपको कौन सी हैवी या डाउन लग रही है, उसके अकॉर्डिंगली शेप मेंटेन करें, then आपकी शेप बहुत अच्छी आएगी। अब आप ये देखिए कि हमने यहाँ पे ये वाली threading जो है इसके ट्यूटोरियल्स देखते हैं हम, और किस तरह से हमने की है step by step right side की, जो कि हमने फ्रंट से की थी और किस तरह से की है। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे इस वीडियो के साथ और देखते हैं।
देखिए फ्रेंड्स, जब हम threading करते हैं तो ये हम जो threading कर रहे हैं हम राइट साइड की कर रहे हैं, और जैसे कि आप देख रहे हैं राइट साइड की threading थोड़े फ्रंट से होती है, फ्रंट डायरेक्शन से की जाती है। तो एक चीज़ आपको सीधा आगे से देखना और दूसरी चीज़ को आपने पीछे से देखना, तो दोनों में बहुत बड़ा फ़र्क आ जाता है। तो यही रीज़न होता है कि हम जो हैं हमारी threading कई बार ऊपर नीचे या छोटी बड़ी पतली या फिर मोटी, इस तरह से डिफरेंस आ जाता है। और नेचुरली भी डिफरेंस होता है, नेचुरली भी बहुत माइनर सा डिफरेंस होता है। अगर हम ध्यान से देखें तो आप देखेंगे कि बिल्कुल प्रॉपर नहीं होती है, थोड़ा सा फ़र्क होता है threading में। तो इसमें आप देखिए जैसे कि हम निकाल रहे हैं, फ्रंट से निकाल रहे हैं, तो फ्रंट से जब हम हेयर निकालते हैं, जब हमने लेफ़्ट साइड की थी वो हमने हाफ कंप्लीट कर ली थी ऑलमोस्ट, लेकिन फिर भी अगर बाद में अनइवननेस रही तो हम उसे क्लियर कर लेंगे। लेकिन अब हम फ्रंट से खड़े फ्रंट से खड़े होकर ये हेयर जो है निकाल रहे हैं और आप देखिएगा कि बहुत कम क्वांटिटी में, जैसे आपने जिस फॉर्म में आपने दूसरी के निकाले थे, जो थॉट्स रख के, वही थॉट्स रख के आपको इसके निकालने हैं, क्योंकि बहुत कम क्वांटिटी में हमने ऊपर से पहले निकाले थे, अब हम नीचे से निकाल रहे हैं। और नीचे की होल्डिंग करके अच्छे से कर्व लेके सबसे पहले यहाँ पे देखिए इन पीक के हमने हेयर रिमूव करे और टेल टेल से, पीक से टेल तक के सारे हेयर को रिमूव करेंगे और थ्रेड में जितने हेयर आ रहे हैं उनको रिमूव करते हुए चलेंगे, जो एक्स्ट्रा हेयर है। यानी कि हमने एक जगह से गाइडलाइन लेनी है। ये डिपेंड करता है कि आप किस तरह से threading करना चाहते हैं। मीन्स टू से कि अगर आप फ्रंट से स्टार्ट करना चाहते हैं तो फ्रंट से कर सकते हैं, टेल से स्टार्ट करना चाहते हैं टेल से कर सकते हैं और पीक से स्टार्ट करना चाहते हैं तो आप तीनों जगह से कोई भी गाइडलाइन ले सकते हैं और उसके अकॉर्डिंग अपनी शेप को मेंटेन रख सकते हैं। अब देखिए पीक के हमारे कितने सारे हेयर जो हैं यहाँ पे विजिबल हो रहे हैं। देखिए हमने ए वन टाइम में ही मैक्सिमम हेयर को रिमूव कर दिया है। तो इस तरह से आपको इन्हें रिमूव करना है और बहुत आसानी से आप ये कर लेंगे। अगर आप बिगिनर हैं तो स्टेप बाय स्टेप चलिए, एक साथ बहुत सारे हेयर रिमूव करने की कोशिश ना करें। अगर आप ऐसा करते हैं तो कई बार कट लग जाता है या फिर एक्स्ट्रा हेयर रिमूव हो जाते हैं। तो हमने देखिए पीक अलग नज़र आ रही है जहाँ से हमने हेयर निकाले हैं। अब इसी को फॉलो करते हुए हम आगे जो है वो चलेंगे, यानी कि पीक से आगे चलेंगे, क्योंकि उससे टेल साइड और उसके फ्रंट वाली साइड दोनों साइड के हमने हेयर निकालने हैं। तो पहले टेल के रिमूव कर लेते हैं, जहाँ तक हमने हेयर लिए हैं उसी के अकॉर्डिंग थ्रेड को मूव कराना है और थ्रेड को मूव कराते हुए हेयर को निकालना है। इस चीज़ का आपको बिल्कुल ध्यान रखना है, तो बहुत ईज़िली आप अपने हेयर को निकाल पाओगे। तो यहाँ टेल को क्लियर कर लें और टेल के एक्स्ट्रा हेयर अगर आप लंबी चाहते हैं तो एक्स्ट्रा हेयर में से भी उसकी लेंथ के अकॉर्डिंग हेयर को छोड़ दें, जैसे कि हमने छोड़ रखे हैं यहाँ पर, इस तरह से छोड़ दें और यहाँ पे इसको रिमूव करने, यानी कि जो एक्स्ट्रा हेयर है उन्हें रिमूव करें। लेकिन जो लेंथ के लेयर हैं, जो लेंथ को बढ़ा रहे हैं, उन लेयर को रिमूव ना करें। अगर आप उनको रिमूव कर दोगे तो threading जो है वो छोटी हो जाती है। तो छोटी हमने छोटी नहीं करनी, हमने threading लंबी रखनी है। इस वजह से हमने एक्स्ट्रा हेयर जो कि उसकी लाइन में, हमारी threading की लाइन में आ रहे थे, हमने उन्हें छोड़ दिया है। तो यहाँ से अब हमारे पीक के जो एक्स्ट्रा छोटे-छोटे हेयर हैं उन्हें रिमूव कर लेते हैं, क्लियर कर लेते हैं और देन हम अपने फ्रंट में यानी कि मिडल वाले पार्ट में चलेंगे। आप ये देखिए कि कितनी प्रॉपरली ये हुई है, लेकिन अभी भी हमारे टेल में थोड़े से हेयर रह रहे हैं, उनको भी हम रिमूव कर लेंगे। लेकिन अब हम फ्रंट के पार्ट में चलेंगे और फ्रंट के पार्ट से भी सभी हेयर को, यानी कि टेल से, पीक से बैक साइड के हेयर के हमने रिमूव कर दिए थे, अब हम फ्रंट में जा रहे हैं। तो थ्री पार्ट्स में आप डिवाइड करके अगर आप threading करोगे, तीन हिस्सों में से डिवाइड कर लो तो बहुत आसानी से आप threading कर पाओगे। तो ये हमारा एक मेथड है threading करने का, जिसमें आप बहुत ही ईजिली threading कर सकते हैं। और वन बाय वन अगर आप हेयर को निकालेंगे तो आप आसानी से एक पर्टिकुलर शेप जो है अपने threading में दे सकते हैं। तो यही तरीका है हमारे threading करने का, जैसे कि आप देख रहे हैं। और थ्रेड को चलाना और कौन सा हेयर निकालना है, उस हेयर को थ्रेड में लेके आना, ये बहुत इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। तो कौन सा आपने थ्रेड में कौन सा हेयर लेना है, अपनी लूप को इस तरह से रखना है। जो आपने बीच में हम कर्व लेते हैं, उस कर्व में से अपने थ्रेड में हेयर को लेके जाना एंड then उसे रिमूव करना, ये बहुत मैटर रखता है। और बहुत ज़्यादा खींचना नहीं है, क्योंकि बहुत ज़्यादा खींचेंगे बैक के हेयर जाते हैं। तो जितना आपको प्रेशर दे के यानी कि लूप को छोटा या बड़ा करना है, उसके अकॉर्डिंग आप उसे मेंटेन करें। इस तरह नहीं कि आप बहुत बस यानी कि पूरा लूप आपको खींचना है या बंद करना है, ये ज़रूरी नहीं होता है। कभी-कभी हमें बहुत कम लूप जो है वो चलाना होता है और बहुत ज़्यादा लूप नहीं चलाना होता, तो इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान में आपको रख के ये काम करना है। So friends, I hope so कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो thank you video देखने के लिए और ज़्यादा अपडेटिंग वीडियोस के लिए आप मेरे channel beauty and hair style मुझे सब्सक्राइब कर सकते हैं। और ये आई है हमारी आज की शेप threading की।